ये व्हाट्सअप गाइस, कैसे आप सभी लोग? Welcome back to another game play video. तो गाइस आज हम लोग दोबारा से खेलने जा रहे हैं माइनक्राफ्ट। तो जैसे कि आप सभी लोग को याद होगा कि अपने जो कासल की वॉल्स है ना गाइस, उसे मैंने पूरा नहीं बनाया था, उसको आधा ही छोड़ दिया था, क्योंकि उसको बनाने के लिए मुझे काफी सारे स्टोन ब्रिक्स चाहिए और स्टोन ब्रिक्स बनेंगे स्टोन से, जो कि यार मिलना इतना ज्यादा आसान नहीं है। मतलब कॉबल स्टोन नॉर्मली मिल जाता है, उसके बाद जब हम उसे फर्नेस में डाल के काफी सारा कोल लगा के उसे कन्वर्ट करना होता है तो उसमें काफी ज्यादा टाइम वेस्ट होता है और काफी ज्यादा फ्यूल वेस्ट होता है। तो अभी ना फिलहाल उसी काम को एकदम स्किप करने के लिए मैंने बनाया था ultra ultimate giant stone farm, जो कि आप लोग मेरे बैक साइड में देख पा रहे हो। तो ये पूरा ऑटोमेटिकली वर्क करता है, इसमें मेरे को कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। तो ये काम कैसे करता है वो मैं आपको बताता हूं। तो फिलहाल लास्ट वीडियो में मैंने इसे बनाकर पूरा दिखाया था, बट ये उस टाइम पर ना काम नहीं कर रहा था, काम कर गया था बट एकदम सही तरीके से काम नहीं कर रहा था। तो भी इसके अंदर मैंने कुछ चेंजेस करे हैं, जो कि अभी मैं आपको बताऊंगा कि मैंने क्या क्या इसके अंदर चेंज करा है। बाकी तो और देखो ये वर्क कैसे करता है। ये जो आप सबसे ऊपर आप ये देख पा रहे हो ना छोटा सा सिस्टम, ये एक्चुअली में ड्यूपर है, जो कि क्या करता है उसके अंदर मैंने टीएनटी लगा दिया है और ये ना चीजों को डबल करता है। उसके पीछे यहां पर मतलब ये देखो ये लगा हुआ है ना यहां पर, इसे हम लोग कहते हैं डेड कॉरल, जो कि टीएनटी में ना आग लगा देता है और ये ऑटोमेटिकली जल के सीधा नीचे गिरते हैं और यहां पर आकर ब्लास्ट हो जाते हैं। अब इससे क्या होता है कि जितने भी स्टोन है ना वहां पर सारे ब्लास्ट होते हैं, टूटते हैं और सीधा स्पूल में आके गिरते हैं और स्पूल से यहां पर आ जाते हैं सीधा अपनी चेस्ट में, क्योंकि इसके पीछे मैंने होपर से अटैच कर रखे हैं। अब सीन क्या होता है, ये जो स्टोन है आप लोग सोच रहे होंगे कहां से आ रहा है स्टोन, तो स्टोन के लिए मैंने बना रखा है यहां पर अल्टीमेट, मतलब अल्टीमेट नहीं अनलिमिटेड स्टोन जनरेटर। तो एक टाइप से क्या हो रहा है, ऊपर से मैंने यहां पर लावा की बकेट डाल दी, लावा बहकर नीचे आ रहा है, यहां पर नीचे पानी की काफी सारी लेंस है, पानी मिलते ही लावा जो है स्टोन बन रहा है और ये जो पिस्टन है ये पिस्टन उन्हें आगे धकेल रहे हैं। अब ऐसे आगे बढ़ते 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 ये सारे स्टोन बीच में आ रहे हैं और ऊपर से ब्लास्ट हो रहा है। तो लास्ट टाइम मैंने क्या गलती करी थी वो मैं आपको बताता हूँ। वैसे गलती कोई नहीं थी, बस वो ना जो रिपीटर्स होते हैं ना उसकी मैंने मिस्टेक कर दी थी। तो रिपीटर्स इसलिए यूज करते हैं ताकि हम लोग थोड़ा बहुत डिले दे पाए। तो लास्ट टाइम मैंने क्या करा था ना कि ये जो टीएनटी वाले रिपीटर्स हैं उन्हें थोड़ा गलत लगा दिया था, जिससे टीएनटी ना बहुत तेज स्पीड में नीचे गिर रहे थे और नीचे गिरते गिरते वो लोग मेरे पूल तक आ गए थे, तो थोड़ा बहुत खराब हो गया था उसमें, बट अभी फिलहाल मैंने उसे ठीक कर दिया है। अब यार देखो इसमें ना दिक्कत की बात यह है कि मान लो अगर मेरे को ऊपर जाना है, मैं चाहता हूं कि अपना जो फार्म है उसे थोड़ी देर के लिए बंद कर दूं, क्योंकि यार यहां पर ना इतना ज्यादा स्टोन भर जाएगा ना भाई, आप लोग विश्वास नहीं कर सकते। तो उसमें दिक्कत क्या है कि इसका जो बटन है काफी ज्यादा ऊपर है, तो मैं सोच रहा हूं कि गाइस इसका बटन ना नीचे कर लेते हैं। बट अभी एक छोटी सी दिक्कत की बात हो रहा है, अभी जो अपना फार्म है जो चीज मैं चाह रहा हूं बनानी वो भी पूरी नहीं बनी है। तो यहां पर देखो अभी फिलहाल हमें कितना ज्यादा इसके अंदर से स्टोन मिल चुका है। पर सेकंड गाइस यार इसके अंदर स्टोन बढ़ता ही जा रहा है। और ये देखो यहाँ पर ये वाली चेस्ट में देखो स्टोन आया गया आया गया, इससे क्या हो रहा है ये आकर सीधा नीचे वाली चेस्ट में जा रहा है। सेम टू सेम यहाँ पर हो रहा है, पर सेकंड इसमें एक दो स्टोन बढ़ रहे हैं, यहाँ पर भी सेम टू सेम वही हो रहा है। ये देखो कितनी तेज इसके अंदर स्टोन आ रहा है। बाकी वाली चेस्ट अभी खाली इसलिए है क्योंकि इसके नीचे वाली चेस्ट भर रही है। ऐसी सारी की सारी गाइस भरती चले जाएगी, सब चेस्ट में एक के बाद एक स्टोन आया जा रहा है। तो कुछ इस टाइप का सिस्टम है। तो अभी ना गाइस देखो सीन क्या है, ये सारा कॉबल स्टोन है। तो अभी इन कॉबल स्टोन को ना मैं चाह रहा हूँ ये सारे बन जाए स्टोन। तो इन्हें स्टोन बनाने के लिए ना गाइस मुझे इन्हें स्मेल्ट करना पड़ेगा। अब मैं यहाँ पर एक एक इकट्ठे करके ले जाऊंगा तो बहुत टाइम वेस्ट होने वाला है। तो गाइस यार देखो मैं आपको बताता हूँ आज हमें क्या क्या करना है। सबसे पहले तो ये जो उसका बटन है ना फार्म का ऑन ऑफ वाला, वो मुझे नीचे तक लाना है ताकि मैं यहीं से बटन दबा के ऑन ऑफ कर दूं। और जो दूसरा काम है वो ये है कि इन चेस्ट में जितना भी कॉबल स्टोन है ना वो सारा का सारा ऑटोमेटिकली स्टोन में कन्वर्ट हो जाए, ताकि मैं उन सबको लेकर जाऊं सीधा अपनी क्राफ्टिंग टेबल में डाल के ब्रिक्स बना लूं और अपनी वॉल जो है कंप्लीट कर लूं। और अभी ना मुझे अपना कासल भी बहुत ज्यादा बड़ा करना है, तो सही टाइम पर मैंने इस फार्म को बना लिया क्योंकि इस टाइम पर मुझे बहुत ज्यादा स्टोन ब्रिक्स की जरूरत पड़ने वाली है। तो जो कॉबल स्टोन है उसे ऑटोमेटिकली कन्वर्ट करने के लिए गाइस मुझे पता है क्या चाहिए होगा, एक ऑटोमेटिकली ना स्मेल्टर बनाना पड़ेगा। मतलब जितना भी सामान, जितना भी कॉबल स्टोन है ना वो सारा का सारा फर्नेस में जाए और फर्नेस के अंदर ऑटोमेटिकली कोल भी आ जाए और फिर ये ऑटोमेटिकली स्मेल्ट होकर यानी कि स्टोन में कन्वर्ट होकर मेरे पास आ जाए। मुझे मालूम है बहुत से लोग समझ नहीं पाए होंगे, बट हाँ मैक्सिमम बंदे समझ गए होंगे, पर जो नहीं समझा कोई दिक्कत की बात नहीं गाइस, अभी मैं करके दिखाने वाला हूं तो आप लोग समझ जाओगे। बट हाँ ये इतना ज्यादा आसान काम नहीं है। और लो जिस चीज का इंतजार था वही हो गई। पता नहीं आजकल क्या हो गया है, जैसे ही वीडियो स्टार्ट करता हूं जैसे ही ये बारिश टपक पड़ती है और इसमें दिक्कत कुछ नहीं होती, क्रीपर वगैरह आते हैं, दर्शन दे देते हैं और पटाखा बज जाता है। मतलब कि उनका साउंड नहीं आता यार बारिश के साउंड के चक्कर में। अभी फिलहाल यहाँ पर मेरे को क्या क्या चाहिए था मैं तो भूल भी गया। ओके तो मेरे को ना पहले ऊपर के बटन को ना नीचे लाना है, तो उसके लिए मुझे कुछ रेड स्टोन टॉर्च चाहिए होगी जो कि मैंने इसके अंदर रखी थी। तो इलेवन यहाँ से मेरे को मिल गई है। बाकी अभी फिलहाल मेरे को थोड़ा बहुत स्मूथ स्टोन चाहिए। स्मूथ स्टोन मैंने इसके अंदर बनने के लिए रखा था, ठीक है, तो इसमें भी रखा था वैसे तो एक आध इसमें रखा था, एक सेकंड रुक जाओ, शायद वो मैंने कलेक्ट कर लिया होगा। हाँ देखो इसके अंदर एक रखा हुआ है। तो चलो अभी फिलहाल ठीक है, मेरे को यहाँ पर सिक्सटी फोर जो है स्मूथ स्टोन मिल चुके हैं। आज बेटा एक्सपी बढ़ाओ मेरी, इधर आओ, निकलो यहाँ से। ओके तो मैं एक्सपी कलेक्ट कर लेता हूँ। तो गाइस यार देखो बिना फिलहाल जो मैंने चेस्ट अपनी अंदर रखी हुई है ना उसी के अंदर मैंने सारा रेड स्टोन रखा था। अभी जल्दी से हम लोग चलते हैं ना, पहले चल के रेड स्टोन कलेक्ट करते हैं, फिर उसके बाद सो जाते हैं, क्योंकि यार अभी ना अपने पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है यहाँ पर जागने का। निकलती रही ऐसे तैसे। ओए नहीं नहीं तेरी भाई साहब, यहाँ पर ना गाइस इसका मुंह तोड़ना मेरे को पड़ेगा ही, रखे दिए भाई। अभी ना क्या होता है कि जितने भी मॉब्स आते हैं ना मैं सबको मारता हूँ, क्योंकि मुझे मालूम है उनको मारने पर मेरा ही फायदा होना है, एक्सपी भी मिलनी है, साथ के साथ जितना भी आइटम है वो सारा का सारा रिपेयर हो जाता है। तो अभी जल्दी से चल के गाइस यार पहले ना एक बारी सो जाते हैं। तो चलो गाइस यार अभी ना फिलहाल यहाँ पर मैं अपना सोकर उठ चुका हूँ। अभी जल्दी से ना यहाँ पर मैं चेस्ट खोल के चेक कर लेता हूँ। इसी किसी चेस्ट में यार मैंने ऐसे आते रखवा दिया था, मेरे को मिल नहीं रहा है। एक सेकंड, ओके तो यहाँ पर ये पड़ा हुआ सारा का सारा रेड स्टोन, वैसे ज्यादा नहीं है, थर्टी फाइव ही है। अभी जल्दी से गाइस यार यहाँ पर मैंने इन्हें कलेक्ट कर लिया है। बाकी अभी ना थोड़े से मैं एमरल्ड्स ले लेता हूँ, क्योंकि मुझे ना गाइस अभी ट्रेडिंग करके ना थोड़ा बहुत मेरे को उनसे खाना लेना है। अभी फिलहाल पहले क्या करता था मैं फार्म वार्म बना के रखता था ताकि मैं अपना खुद का खाना ले पाऊँ, बट अभी जब से मैंने विलेजर्स रख लिए मुझे जरूरत ही नहीं पड़ती यार फार्मिंग करने की, जितना खाना चाहिए होता है इनसे ले लेता हूँ। और एक सेकंड इतना ओके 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 मेरा सारा एमरल्ड बाहर वाली चेस्ट में है और यहाँ पर मैं फुल मजे में उसे अंदर वाली चेस्ट में ढूंढ रहा हूँ। सर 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 एक मिनट रुको, पहले इधर ये खाओ पहले अच्छे से लात एक। अभी ना गाइस जल्दी से थोड़ी सी मेरे को अपनी ये भी रिपेयर मारनी है, इसे दूसरे हैंड में लेता हूँ और एक्सपी कलेक्ट कर लेता हूँ। ज़्यादा तो रिपेयर नहीं होगी मुझे मालूम है, बट हाँ थोड़ी बहुत तो हो ही जाएगी रिपेयर। अभी जल्दी से इसको मैं रख लेता हूँ वापस से यहाँ पर, क्योंकि भाई इस टाइम पर बो की बहुत ज़्यादा जरूरत पड़ती है।
और अभी ओ ओ ओ ओ ओ, नहीं नहीं, उसके घर से दूर बेटा, उसके घर से दूर। बहुत ज़्यादा मुश्किल और मेहनत से बनाया मैंने उसका घर। ओके तो काफ़ी दूर एक क्रीपर है, इसके भी बजा ही देता हूँ। ओके कभी कभार मैंने निशाना ना दूर भी लग जाता है और कभी कभार मिस भी हो जाता है तो ये लग गया। अभी जल्दी से ना गाइस यार देखो, सबसे पहले यहाँ पर जो है ना मैं ऊपर के लिए सीढ़ियाँ बना देता हूँ मतलब कि कुछ ऐसा बनाता हूँ जो कनेक्शन है वो नीचे हो जाए। नीचे एक बटन दबा के मैं इसे स्टार्ट कर दूँ और उसके बाद यार मैं क्या करने वाला हूँ ना, मैं जाने वाला हूँ सीधा अपना कुछ माइनिंग करने, क्योंकि गाइस अभी ना मेरे को काफ़ी सारा कोल्ड डलेगा, तभी तो ये जितना भी कॉबल स्टोन है ये सारा का सारा कन्वर्ट होगा स्टोन में। तो अभी जल्दी से ना सबसे पहले यहाँ पर मैं एक बार देख लेता हूँ इसकी हाइट कितनी ज़्यादा है और मुझे ना थोड़ी देर के लिए इसे बंद भी करना पड़ेगा। वैसे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया चीज़ है मतलब कि ना अभी तक जो मेरा फेवरेट फार्म था वो आयरन फार्म था, लेकिन अभी ये वाला फार्म हो चुका है। और गाइज ये तीनों के तीनों ना जाइंट फार्म है। हाँ आयरन फार्म इतना बड़ा नहीं है बट ये दोनों तो भाई बहुत गजब है। आपको इन तीनों में से गाइस कौन सा फार्म बेस्ट लगता है देखने में नहीं काम में, कमेंट में जाकर जरूर बताना। वैसे सब लोग मुझे पता है शुगर केन को ही कहने वाले हैं, क्योंकि शुगर केन फार्म से हमें पेपर मिलता है, पेपर से हम लोग लाइब्रेरी से जितनी मर्जी एमरल्ड ले सकते हैं और एमरल्ड से फिर जितना मर्जी कुछ भी ले सकते हो भाई फिर तो तुम विलेजर से। अभी जल्दी से हम लोग यहाँ पर ना सबसे पहले स्काफ फोल्डिंग लगाता हूँ मैं यहाँ पर। ओके यार मैं गलत जगह क्यों लगाता हूँ हमेशा। ओके तो यहाँ पर एक रख दी। अभी जल्दी से गाइस इसको मैं लगा के ऊपर तक ले जाता हूँ, मुझे पता नहीं है कितनी हाइट पर अभी गई होगी बट थोड़े से और लगा देता हूँ। मेरे हिसाब से पहुँच गई है तो मेरे को ऊपर जाना चाहिए भाई, मैंने ज़्यादा लगा दिया यार, मैं थर्टी फोर थी, कितने ब्लॉक्स लगा दिए मैंने। ओके शायद से ठीक ही था, अभी मैं आ चुका हूँ ऊपर। मुझे यहाँ से वाला जो लीवर है ना गाइस ये भी कलेक्ट करना है, ठीक है। ओ ओ ओ एकदम बराबर लगाया था मैंने। तो गाइस ये देखो कुछ इस टाइप का अपना फार्म, ये गिरा टीएनटी, ये बचा पटाखा। कभी कभार टीएनटी ऊपर गिरता है, कभी कभार नीचे जाता है, तो एकदम ना नीचे ना चले जाए इसलिए मैंने वहां पर ना एक ऑब्सीडियन ब्लॉक भी लगा दिया है ताकि ज़्यादा दिक्कत ना आए। बाकी मेन काम मैंने यहाँ पर करा है जो आप देख पा रहे हो भाई, मतलब बहुत ज़्यादा झमेले वाला काम है। कभी तसल्ली में आपको मैं इसका ना पूरा टूर कराऊंगा ये काम कैसे करता है। अभी फिलहाल यहाँ पर इसको ऑफ कर देते हैं, ठीक है। तो चलो फाइनली यहाँ पर मैंने इसे बंद कर दिया। अभी इसको मैं तोड़ देता हूँ, ये मेरे पास कलेक्ट नहीं होगा बट कोई नहीं, मैं नीचे से इसे उठा लूँगा। तो गाइस अभी ना फिलहाल मेरे को यहाँ पर आगे का काम कंटिन्यू करना है, तो इसको ना मुझे नीचे ले जाने के लिए ना गाइस रुक जाओ, इसके कनेक्शंस कैसे होंगे मैं देखता हूँ एक बारी। तो कि गाइस अभी ना फिलहाल यहाँ पर मेरे को थोड़ा बहुत तो समझ आ गया। मुझे ना सबसे पहले गाइस यार यहाँ पर ना एक लेन बनानी पड़ेगी इसके नीचे ब्लॉक्स लगा लगा के, ताकि इसको ना मैं एकदम नीचे तक ले जा पाऊँ और इसी के बीच में गाइस यार बाद में ना मैं कनेक्शन कर दूंगा। अभी फिलहाल मैं ज़्यादा नीचे आ गया। वैसे गाइस ये स्काफ फोल्डिंग ना सच्ची में बहुत ज़्यादा काम की चीज़ है। जितने भी अगर फार्म वार्म बनते हैं ना, कुछ भी मतलब आसमान में बनाना है तो भाई ये सबसे ज़्यादा बेस्ट है। तो चलो अभी फिलहाल इसे मैं यहाँ तक नीचे लेकर आ गया हूँ। और गाइस ये सीन मेरे को समझ नहीं आ रहा है, ये जो अपने आयरन गोलम है ना कभी कभार मतलब अपने फार्म से गिर कर यहाँ आ जाते हैं, तो मुझे जो अपना आयरन फार्म है ना गाइस उसे ग्लास का हटाकर किसी और चीज़ का बनाना पड़ेगा, वरना यार इन लोग का ऐसे ही चलता रहेगा। अभी जल्दी से यहाँ पर ये वाले मैं ब्लॉक्स तोड़ता हूँ। मुझे रेड स्टोन को ना पहले यहाँ से लेकर आना है। मान लो जो लीवर गिरा था वो कहाँ चला गया, एक सेकेंड। ओके तो ये रहा वो लीवर, अभी जल्दी से इसे मैं उठाता हूँ। यहाँ पर हम लोग रख देते हैं एक ब्लॉक, इधर रखो, इधर ही रख देते हैं, मैंने ब्लॉक पहले लगाया था, वैसे दूर हो जाएगा। अपना जो स्टार्ट बटन है गाइज यहाँ पर होना चाहिए। अभी स्टार्ट बटन के ऊपर पहले मैं यहाँ पर लीवर लगाया था, मेरे पास ऑलरेडी थोड़े बहुत लीवर थे, तो ये देखो ये बटन अपना यहाँ पर हो गया। अभी जल्दी से ना गाइज इसको मैं यहाँ से कनेक्शन इसके लेकर जाता हूँ आगे, ठीक है।
तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से इसके कनेक्शन जाएंगे। और हाँ, एक चीज़ का मेरे को ध्यान रखना है कि मुझे ना कुछ रिपीटर्स भी चाहिए होंगे, क्योंकि सीन क्या होता है ना, जो रेड स्टोन है ना इसकी रेंज गाइस थर्टीन होती है, थर्टीन रेंज के आगे ये काम नहीं करते। बाकी जो रिपीटर्स हैं मेरे, मैंने रखे तो थे यार, शायद से ये जो येलो वाला है ना इसके अंदर होंगे। तो अभी जल्दी से इसको मैं यहाँ पर रखता हूँ और ये देखो इसके अंदर यहाँ पर अपने चार रिपीटर्स थे। तो यहाँ पर इसकी थर्टीन की रेंज मेरे हिसाब से यहाँ तक होगी, तो मुझे यहाँ पर तोड़कर एक लगा देना चाहिए और इसको मेरे को बिल्कुल भी नहीं छेड़ना, जैसा है वैसे ही रहने देते हैं। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल जल्दी से ऊपर चलते हैं, क्योंकि मेरे को ना ऊपर के ब्लॉक्स तोड़ कर आने हैं और वहां पर रेड स्टोन टॉर्च भी लगानी है। बाकी कुछ रेड स्टोन टॉर्च मेरे शलकर बॉक्स में भी थी, बट कोई नहीं, मेरे हिसाब से जितनी मेरे पास है ना इतने में अपना काम हो जाना चाहिए। तो भी सबसे पहले मुझे ये वाला ब्लॉक तोड़ना है, एक एक गैप पर मुझे ब्लॉक तोड़ने हैं और वहां पर प्लेस कर देनी है ये रेड स्टोन टॉर्च। काश यार इसकी कमी मेरे पे ना पड़े बिल्कुल भी। ओके तो यहाँ पर भी जल्दी से मैं इसे लगाते जाता हूँ, एक दो। अभी यहाँ पर देखो जैसे जैसे मैं लगा रहा हूँ ना वैसे वैसे फार्म में करंट जा रहा है। तो गाइस यार देखो अभी ना फिलहाल मुझे कनेक्शंस ना उल्टे करने पड़ेंगे, मतलब ऑन की जगह ऑफ होगा, ऑफ की जगह ऑन होगा। वैसे उसमें कोई दिक्कत नहीं है, मेरे को तो बस बटन से मतलब है। अभी फिलहाल यहाँ पर इसे रख देते हैं, इधर भी तोड़ता हूँ मैं, इधर भी रेड स्टोन टॉर्च रख देता हूँ। और फाइनली गाइस यहाँ पर कनेक्शन को मैं एकदम नीचे तक लेकर आ चुका हूँ। और गाइस अब मेरे को इधर रखना है रिपीटर, एंड रिपीटर के आगे मेरे को रख देना है ये वाला जितना भी रेड स्टोन है। ओके तो ये एकदम कनेक्शन बेस्ट हो चुका है, ठीक है, अभी एकदम बढ़िया तरीके से काम करेगा। तो ओके गाइस यार जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो अभी ना फिलहाल ये जो लीवर का बटन है ना मैंने इसे ऑन कर दिया है और ये जो फार्म है ये बंद हो चुका है। जैसा कि मैंने आपको बताया था ये उल्टा काम करने वाला है, बट कोई दिक्कत नहीं। अभी फिलहाल जैसे मैं इसे ऑफ करूंगा यहाँ पर देखो करंट चला गया, अब ये काम करने लग जाएगा। तो मैंने इसे ऑफ कर दिया है। अभी फिलहाल गिर भाई टीएनटी, करंट गया और ये देखो ये काम करने लग गया। तो जो मैंने काम करना चाहा था वो एकदम परफेक्टली हो चुका है। अभी फिलहाल इसको चलने देते हैं, जब मुझे इसको बंद करने की जरूरत पड़ेगी मैं इसे बंद कर दूंगा। बाकी यार अभी ना फिलहाल इस जगह पर ना मेरे को ना मतलब एक बाउंड्री लगानी पड़ेगी ताकि क्रीपर वगैरह अंदर ना आ पाए, क्योंकि अगर वो अंदर आ गए सारी चेस्ट तोड़ डालेंगे और सारा अपना काम खराब हो जाएगा। खाना खाता हूँ और अभी जल्दी से चलता हूँ माइनिंग करने। कम से कम मेरे को ना भाई पाँच सौ कोल इकट्ठा कर कर लाना है। मुझे नहीं मालूम वो मेरे को मिलेगा या नहीं मिलेगा, बट हाँ कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। तो ओके गाइस सर अभी ना फिलहाल यहाँ पर मैं भागता भागता अपने कासल से दूर एक अलग सी माइन के अंदर आ चुका हूँ। वैसे इसके आसपास ना कोई भी ऐसी कोई माइन नहीं है, लेकिन यार यहाँ पर आते ही देखो मेरे को थोड़ा बहुत कोल मिल गया है। अभी जल्दी से ना इसको कलेक्ट करता हूँ। अभी फटाफट से हम लोग ना जाने वाले हैं इस माइन के एकदम डीप में, क्योंकि यार देखो यहाँ पर अगर कोल मिल रहा है तो क्या पता ये जो माइन है ना अपने लिए थोड़ी बहुत लकी हो। तो अभी थोड़ा बहुत तो मेरे को यहाँ पर कोल मिल गया, बट इसने से कोई भी काम नहीं होने वाला। अभी जल्दी से यहाँ पर मेरे को पहले नीचे आना पड़ेगा। ओके तो मुझे पता था ये माइन थोड़ी बहुत तो बड़ी होगी। अभी जल्दी से यहाँ पर अंदर चलते हैं। टॉर्च मेरे पास में है तो मुझे कोई ज़्यादा डरने की बात नहीं है। वैसे भी अब मेरे को मॉन्स्टर से कोई डर नहीं लगता। पहले ये होता था क्रीपर ब्लास्ट हो गया तो मैं मरूंगा, बट अभी फिलहाल शील्ड इतनी ज़्यादा पावरफुल हो गई है ना तो ये कुछ भी नहीं बिगड़ने वाला। ऐसे मजाक कर रहा हूँ, पता चला दो क्रीपर आकर मेरे ऊपर फूट जाए भाई, फिर तो सारा टाइम ही वेस्ट हो जाएगा और सारा सामान भी। ओके तो सारा मैं पहले कलेक्ट करता हूँ, एक दो तीन। भाई इधर तो काफ़ी ज़्यादा कोल है सच्ची में, मैं तो मजाक कर रहा था कि मेरे लकी हो सकती है, बाकी ये सच्ची में यार कुछ ज़्यादा ही लकी है। मेरे को कितना थर्टी कोल हो गया, वाह टाइम लगेगा बट हाँ फाइव हंड्रेड कोल मैं कलेक्ट करके ही जाने वाला हूँ। बाकी ये खत्म मत होइयो प्लीज़ यार, मेरे को तेरे से बहुत ज़्यादा उम्मीद है कि तू मेरे को और कोल देगी। लो भाई ये खत्म ही होगी यार ये वाली केव। ओके थोड़ा सा और आगे चलते प्लीज़ यार कोई ढंग की माइन मिल जाती ना। ओ नहीं ये माइन खत्म नहीं हुई है अभी, ये माइन बहुत ज़्यादा बढ़िया है। नीचे स्पाइडर की आवाज़ आ रही है और गाइस नीचे मेरे को देखो कितना ज़्यादा कोल मिल गया भाई। सच्ची में यार, या तो मेरी किस्मत अच्छी है या फिर ये माइन मेरे लिए बहुत ज़्यादा लकी है। एक सेकेंड, ये पड़ा क्रीपर के हेडशॉट एंड आजा आजा बेटा आजा, वन we one match होगा आज तो। ओ भाई इनकी आपस में करा दी मैंने। ओके निकल यहाँ से, दोनों के क्या बजा रहा हूँ गाइस मेरे, निकल। ओके कूद के आ रहा है भाई मेरे को मारने के लिए। चलो ठीक है, अभी फिलहाल यहाँ पर मैंने इन दोनों को मार दिया। और उस माइन के अंदर मैं पहले आया हुआ हूँ क्या? ये नेदर राइट तो मैंने ही लगाया हुआ, नेदर राइट नहीं, इसको क्या कहते हैं, नेदर ब्लॉक। नहीं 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 नहीं, नहीं भाई सब बच गया, सही टाइम पर मैं हट गया वहां से यार, अभी तो मैं मरता। तो चलो गाइस अभी फिलहाल इधर जितना भी कोल है ना सारा का सारा यहाँ पर मैं तोड़ के कलेक्ट करने वाला हूँ। वैसे यार एक बात मेरे को ना कमेंट में बताना कि वो जो मेरी फॉर्च्यून वाली पिकेक्स है डायमंड की, उसे मैंने रिपेयर करा लिया, ये रही वो। वैसे बताना कि मैं खुद ही टेस्ट कर लेता हूँ कि अगर मैं इससे कोल का ब्लॉक तोड़ूंगा तो मुझे एक की जगह एक मिलेगा फिर दो मिलेंगे। वैसे एक ही मिल रहा है, मतलब जो डायमंड मैं इससे तोड़ता हूँ ना तो मेरे को दो दो मिलते हैं, बट ऐसा इसमें नहीं हो रहा, ये एक ही मिलेगा। चलो ठीक है कोई नहीं, जल्दी से सारा कलेक्ट करते हैं। बाकी इधर सच्ची में उम्मीद से ज़्यादा मेरे को कोल मिल गया है। ओके तो यहाँ पर भी थोड़ा सा और कोल आ जाओ, जाओ दर्शन दे, मेरे को पता था। ओ तेरी जंप कैसे कर कर आ गई, इसके बो नहीं लगती क्या? एक सेकेंड, अरे शिट ऐसा नहीं हो सकता यार, मैंने इसको बो मार रखी है पहले भी, पता नहीं क्यों लग नहीं रही थी। ओके जल्दी से यहाँ पर मैं तोड़ता हूँ। बाकी यार ये पिकेक्स भी सही है। तो गाइस यार सच्ची में जैसा कि मैंने बोला था कि ये वाली जो माइन है मेरे लिए लकी होगी भाई, इस टाइम पर ना इतना ज्यादा कोल मैंने कलेक्ट कर लिया। ये देखो 64 64 46, मतलब मेरे हिसाब से इस टाइम पर 150 पार हो चुका है। बाकी भी मेरे को उम्मीद है कि यहाँ पर अभी और भी काफी सारा कोल मेरे को मिलेगा। ओके तो यहाँ पर भी दोबारा से कोल मिल गया, हर थोड़ी दूर पर कोल मेरे को काफी ज्यादा मिल जा रहा है। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, ये भी कलेक्ट, ओ भाई साहब अभी तो और भी ज्यादा है इसके अंदर। ओके तो जल्दी से सारा कलेक्ट यहाँ पर मैं कर लेता हूँ। वैसे मुझे ना मेरे हिसाब से यहाँ पर नहीं आना चाहिए था कोल कलेक्ट करने के लिए। जो मेरे पीछे वाला माउंटेन है ना, अगर मैं वो तोड़ता तो साथ के साथ माउंटेन भी टूट जाता और जगह भी खाली हो जाती, कोल भी मेरे को मिल जाता। बट कोई नहीं, वो माउंटेन बाद में तोड़ेंगे। आपने मेरे को ट्रिक तो बताई थी, सब लोग कहते हैं टीएनटी यूज़ करो उससे बहुत जल्दी टूटेगा, तो टीएनटी मेरे को बनाने पड़ेंगे, गन पाउडर काफ़ी सारा चाहिए होगा, बट कोई नहीं, वो भी काम करते रहेंगे। बाकी फाइनली ये वाली जो टनल है बंद हो गई है, कोई नहीं, यहाँ पर अभी और भी रास्ते होंगे। तो ओके गाइस यार जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो, अभी ना फिलहाल माइनिंग करते करते मैं आगे बढ़ ही रहा था और इस वाली जगह पर मेरे को इतने सारे क्रीपर दिखे। एक बार ये देखो, अभी फिलहाल मेरी ना काफी ज्यादा एक्सपी बढ़ने वाली है। वैसे ये बात अच्छी है कि जब मैं कोल तोड़ रहा हूँ तो मुझे एक्सपी मिल रही है और ऑटोमेटिकली ये जो मेरी पिकेक्स है देखो कैसे रिपेयर हो जा रही है। तो फिलहाल यहाँ पर सारा कलेक्ट करता हूँ। बाकी जितना भी कोल है तोड़ते ही मेरे को इतनी ज्यादा एक्सपी मिल रही है, क्या बताऊँ। अभी जल्दी से यहाँ पर मैं गोल तोड़ रहा हूँ, मतलब गोल नहीं गोल्ड, ठीक है। तो ये देखो इसमें ये खास बात है, जैसे ही मैं कोल तोड़ता हूँ ये देखो एक्सपी देखो कितनी ज्यादा मिलती है, पूरी पूरी पिकेक्स ही रिपेयर होगी भाई। बाकी यार नीचे यहाँ पर थोड़ा सा रेड स्टोन है, रेड स्टोन भी लेता हूँ। और मैं कोल की माइनिंग करते करते इतना ज्यादा नीचे आ गया हूँ ना, मेरे को पता भी नहीं चला, बच गया भाई, थोड़ा सा पीछे हो गया, वरना अच्छी खासी अभी मेरी एचपी चले जाती। चलो ठीक है, अभी यहाँ पर सारा कलेक्ट कर दिया। और यहाँ पर रेड स्टोन तोड़ने से भी एक्सपी कलेक्ट हो रही है, मतलब होती है बट मैंने ना नोटिस नहीं करा था आज से पहले। तो चलो कोई नहीं, अभी इसको मैंने तोड़ दिया। तो चलो गाइस सर अभी ना फ़िलहाल यहाँ पर मेरे हिसाब से इतना कोल बहुत रहेगा। मैंने काफ़ी सारा कोल यहाँ पर कलेक्ट कर लिया और बहुत ज़्यादा गोल्ड भी मैंने कलेक्ट कर लिया है। तो वैसे मेरे को गोल्ड की कोई कमी नहीं है, ना ही उसकी ज़रूरत है। तो अभी यहाँ पर देखो काफ़ी सारा गोल्ड इकट्ठा हो चुका है। अभी जल्दी से यार यहाँ से बाहर निकलते पहले एक जंप, दो जंप, तीन जंप और यहाँ पर भी फटाफट से ना ओ ओ ओ ओ ओ भाई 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 ग्रेवल आके गिर गई थी मेरे मुँह पे सीधा। अभी मैं मरता गंदी तरह। और खाने को भी कुछ ज़्यादा मेरे पास खाना बचा नहीं है। तो चलो कोई नहीं, अभी कोई अलग रास्ता ढूंढते हैं। पहले थोड़ा सा ऊपर चलता हूँ। तो स्टार्टिंग में जब मैं खेलता था ना, मैं थोड़ा बहुत डर जाता था कि मैं कैसे बाहर निकलूँगा इन माइंस से। बट अभी तो मतलब आदत हो चुकी है, कुछ नहीं करना, ऊपर की तरफ़ में माइन करो और ऑटोमेटिकली बाहर आ जाओगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर एक सेकंड, थोड़ी सी एक और जंप, एक और जंप, एक और जंप। भाई कितनी आसान तरीके से मैं ऊपर आ गया। ओ नहीं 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 नहीं, मैं मरूँगा, कंफर्म मरूँगा। एचपी भी कम है, क्रीपर भी पीछे पड़ गया। रुक जाओ यार, ये जगह ही बंद कर देता हूँ मैं थोड़ी देर के लिए। आ जाओ, अब आ जाओ जिसको आना है। नहीं नहीं, इधर से खुला हुआ रास्ता, ले आकर दिखाओ। नहीं आ पाएँगे वैसे, उधर एक ब्लॉक पड़ा हुआ है। बाकी यार इसकी ऐसी की तैसी, ये बंद कर। मैं भाई ऊपर चढ़ जाए यार, इसको बंद करता हूँ पहले। अभी यहाँ से गाइस ऊपर की तरफ में ना यहाँ पर मैं माइन बनाता हूँ। जल्दी से मेरे को यहाँ से बाहर निकलना है। एक दो तीन चार, बस। अभी बस ऊपर से ना कुछ आकर ना गिर जाए मेरे ऊपर, वरना दिक्कत हो जाएगी। तो चलो गाइस सर अभी ना फिलहाल यहाँ पर मैं काफी सारे ब्लॉक्स लगाता लगाता ऊपर तो आ चुका हूँ और फाइनली यहाँ से मैं एग्जिट कर चुका हूँ। और अच्छी बात तो यह है कि अभी सुबह हो रही है। तो चलो सामने की तरफ में वो रहा मेरा कासल। और अभी भी जो मेरे दोनों फार्म है ना एकदम मस्त चल रहे हैं, काफी ज्यादा बढ़िया लग रहे हैं। इसको कलेक्ट कर लेता हूँ, इससे अपनी व्हाइट डाई बन जाती है। वैसे ये सब ना मैं पहले इतना इन्हें सीरियसली नहीं लेता था, पर अभी मेरे को इन सबकी इंपॉर्टेंस पता चल गया है फ्लावर्स तक की, कि भाई हाँ अगर डाई बनानी है तो फ्लावर्स होने चाहिए। अभी जल्दी से हम लोग आगे चलते हैं। बाकी जो मेरा आयरन फार्म है ना गाइस यार, आप लोग देख पा रहे होगे वो काम नहीं कर रहा है, क्योंकि वहां से एक गोलेम नीचे आ चुका है। मुझे ना पहले इस गोलेम को मारना पड़ेगा, तभी नया गोलेम स्पॉन होगा, तो उसको मैं ठीक करूंगा। आयरन फार्म में ना एक दो मिस्टेक्स है जो कि मेरे को सही करनी है। अभी फिलहाल जितना सामान था वो मैं सारा का सारा कलेक्ट कर कर ले आया हूँ। बाकी अभी ये सब तो हो गया है। अभी जल्दी से ना एक काम करते हैं, जो अपना कोल है उसको एक चेस्ट में डालते हैं, फिर उसके बाद जो जो काम का सामान मेरे को चाहिए वो सारा का मैं कलेक्ट करता हूँ। तो गाइस सर अभी ना फिलहाल सामान तो हम लोग बाद में कलेक्ट करेंगे। सबसे पहले ना यहाँ पर मैं थोड़े से एमरेल्ड्स लेता हूँ और थोड़ी बहुत गाइस शॉपिंग कर कर आते हैं। अभी जल्दी से मैं चलता हूँ अपने विलेजर्स के पास, फार्मर के पास जाऊंगा, क्योंकि यार उसके थ्रू मेरे को वो थोड़ा बहुत खाना देगा एमरल्ड के बदले, तो फिर हम लोग थोड़ा तेज चल पाएंगे। अभी फिलहाल यहाँ पर बीकन की वजह से बूस्टर लगा हुआ है ना, इसलिए मैं थोड़ा बहुत तेज चल पा रहा हूँ। बाकी हेल्थ भी अभी बहुत ज्यादा कम है। अभी जल्दी से हम लोग यहाँ पर गेट खोल के अंदर चलते हैं और फटाफट से फार्मर कहाँ पर है, ये रहा फार्मर। एक तो फार्मर है, उससे मैंने ज्यादा ट्रेडिंग कर रखी है, वो यही है, तो इससे बस मैं एक ही चीज हमेशा लेता हूँ। जल्दी से दे दे बस भाई, इतनी बहुत है, ज्यादा का यूज भी नहीं। ट्वेंटी एट मेरे हिसाब से बहुत रहेगी। जल्दी से गाइस यार हम लोग यहाँ से बाहर निकलते हैं। तो गाइस यार सच्ची में सबसे ज्यादा हेल्दी आइटम मेरे को यही लगता है, मतलब खाते ही जो पेट भर जाता है ना, मैं क्या बताऊं। तो हाँ गाइस सामान से मेरे को याद आया, सबसे पहले ना गाइस मुझे थोड़ा बहुत आयरन चाहिए होगा, जो कि मेरे को मिलने वाला है अपने आयरन फार्म से। और आज ना मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि मैं इलाइट्रा ना यूज करूँ अपने कासल में, क्योंकि यार थोड़ी बहुत दूर जाने के लिए मेरी आदत पड़ गई थी, मैं सीधा इलाइट्रा यूज करता था और काफी ज्यादा एचपी जाती थी। बाकी यार सबसे पहले तो ना मेरे को अपने आयरन गोलेम को मारना पड़ेगा, निकल यहाँ से, ताकि नया वाला स्पॉन हो। बाकी उसकी स्पीड तो यार अपने से काफी ज्यादा होती है। रुक जाओ, एक मर के तो तू जाएगा ही, निकल यहाँ से। अपनी इस मतलब कि बो में बहुत ज्यादा दम है। जल्दी से मैं पहले यहाँ पर ऊपर चलता हूँ, जितना आयरन होगा सारा तो नहीं कलेक्ट कर पाऊंगा, वरना थोड़ा बहुत तो कलेक्ट कर ही लेंगे।
तो फटाफट से मैं आ चुका हूँ यहाँ पर ऊपर। बाकी भाई साहब इसमें तो बहुत ज़्यादा आयरन है यार, एक मिनट रुको, मेरे पास यहाँ पर स्काफ फोल्डिंग थी ना, इस स्काफ फोल्डिंग को यहाँ पर मैं बढ़ाता हूँ थोड़ा सा आगे। इसके ऊपर यहाँ पर मैं रखता हूँ अपना शलकर बॉक्स। जितना भी काम का सामान है ना गाइस सारा मैं इसके अंदर डाल देता हूँ। जैसे कि एक सेकंड हो गया, जितना भी कोल है पहले सारा डालते हैं और फालतू सामान बाहर निकाल लेते हैं। तो गाइस यार देखो बिना फिलहाल ऑटोमेटिक स्मेल्टर बनाने के लिए जितना भी काम का सामान यूज होना था ना वो मैंने सारा का सारा यहाँ पर कलेक्ट कर लिया। जैसे कि रेल होगी, पावर रेल होगी और कुछ फर्नेस हो गया। बाकी यहाँ पर ऑलरेडी काफी सारा आयरन है, तो इस आयरन से मेरे को क्या बनाना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले ना इस आयरन को हम लोग यहाँ पर डालते हैं। मेरे को तो मेन हॉपर बनाना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग इसको, वैसे हॉपर की रेसिपी मेरे को सही पता है तो इसलिए एक ही बार में एक्सपेरिमेंट नहीं करना, वरना मैं पहले पता क्या करता हूँ, पहले एक बनाकर देखता हूँ उसके बाद बाकी बनाता हूँ। तो डायरेक्टली यहाँ पर सारे के सारे आयरन इंगट रख देता हूँ। यहाँ पर बस टोटल फिफ्टी चेस्ट है, तो मैं पांच चेस्ट बाहर करके टोटल यहाँ पर फिफ्टी हॉपर्स बना लेता हूँ। तो चलो अभी फिलहाल टोटल फिफ्टी हॉपर्स बन गए हैं। अब मेरे को क्या करना है, यहाँ पर ना एक माइन कार्ट बनानी है और माइन कार्ट मैंने ऑलरेडी बना रखी थी और गलती से दोबारा बना ली। तो गाइस माइन कार्ट से मेरे को बनाना है माइन कार्ट विद हॉपर। तो बस एक हॉपर मैं यहाँ पर रख देता हूँ और ये देखो अपना बन चुका है यहाँ पर माइन कार्ट विद हॉपर। और जो बाकी यहाँ पर बचे हैं ना जितने भी आयरन, उन सभी का यहाँ पर मैं थोड़ा सा और यहाँ पर हॉपर बना लेता हूँ जितना बन पाएगा, ठीक है। तो पांच और बन जाएंगे, ठीक है, एक दो तीन, ओके। तो यहाँ पर थोड़ा सा आयरन नीचे इधर चार पांच। तो चलो गाइस अभी फिलहाल टोटल मेरे पास फिफ्टी फोर हॉपर हो चुके हैं। वैसे आप लोग चाहो जितना मर्जी बड़ा इसे बना सकते हो। अभी फिलहाल मैंने फिफ्टीन फर्नेस इसलिए लिए है क्योंकि जो अपना एरिया है ना जहां पर हमें ये चीज बनानी है, जहां पर चेस्ट लगेगी, वहां पर इतनी ही जगह है, इससे ज्यादा जगह नहीं है। बाकी ये भी एक काम करता हूँ, मेरे पास ना जो स्मूथ स्टोन था वो मुझे मालूम नहीं मैंने किसके अंदर रख दिया। ओके ये देखो सारा सामान इसके अंदर है, मैं इसे यहीं पर छोड़े चले जा रहा हूँ। वाह ओके, तो यहाँ पर भी एक स्मूथ स्टोन ये। तो गाइस यार एक सेकंड, अभी ना फिलहाल आगे जाने से पहले ना मैं एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट काम कर लेता हूँ। मुझे ना सबसे पहले अपनी बो को रिपेयर करना पड़ेगा, क्योंकि अगर ये टूट गई ना तो इसके अंदर ये जो एन्चेंटमेंट लगी हुई है ना पावर फाइव और इन्फिनिटी की सारी वेस्ट हो जाएगी, क्योंकि इसके अंदर अनब्रेकिंग नहीं है। तो अभी जल्दी से यहाँ पर ये जो स्ट्रिंग्स हैं इसे ले लेता हूँ। थोड़ा बहुत वुड यहाँ पर मैंने कलेक्ट कर लिया है और वुड से सबसे पहले मेरे को यहाँ पर बनाना है स्टिक्स, ठीक है। तो यहाँ पर इसको मैं यहाँ रखता हूँ, थोड़ा सा इधर रख देते हैं, ऊपर नीचे ऊपर नीचे, बस इतना बहुत है वैसे। तो यहाँ पर टोटल आठ स्टिक्स मैंने बना दिया है। बाकी ये माइन कार्ट फेंक दो, भी किसी काम की नहीं है। अभी जल्दी से इस स्टिक को, ओके तो एक सेकंड यार, मैं इतनी जल्दबाजी कर रहा हूँ ना, इसे कुछ भी नहीं हो पाएगा। ओके यहाँ ये रखता हूँ और ये रखे तीन। तो चलो गाइस फाइनली यहाँ पर अपनी बो बन गई है। अभी जल्दी से इस बो को मैं उठाकर लाता हूँ इधर, इसको रखते हैं इसके अंदर, इसको रखा यहाँ पर। फाइनली गाइस यहाँ पर अपनी जो नई वाली बो है फुल एचपी के साथ बनकर आ चुकी है। तो चलो अभी जल्दी से चलता हूँ अपना काम करने के लिए। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल मैं भागते भागते सीधा अपने फार्म पर आ चुका हूँ। तो सबसे पहले गाइस यार मुझे ना इसके नीचे जितनी भी डर्ट है ना वो सारी की सारी हटानी है, ताकि एक ना बढ़िया सा प्लेटफॉर्म बन जाए जहां पर मैं इस चीज को बना पाऊंगा। तो पहले डर्ट हटाता हूँ, उसके बाद ये जितने भी स्टोन है इन्हें भी हटाऊंगा, क्योंकि सीधी सी बात है थोड़ा बहुत स्पेस चाहिए रहेगा। अभी जल्दी से यहाँ पर जितना भी हटाया काम का फालतू का डर्ट है सारा हटाता हूँ। तो ओके गाइस यार जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो, अभी ना फिलहाल इस जगह पर मैंने थोड़ा सा एरिया डिग कर लिया है ताकि मैं यहाँ पर अपना जो स्मेल्टर है उसे बना पाऊँ। तो सबसे पहले ना गाइस यार मुझे यहाँ पर थोड़ी सी चेस्ट चाहिए होगी। तो ये जो है दो चेस्ट है, तो इसको ना गाइस सबसे पहले मैं यहाँ पर रख देता हूँ। वैसे इन दो चेस्ट से कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि इसके अंदर से इतना ज्यादा स्टोन जनरेट होगा ना तो हमें काफी ज्यादा चेस्टेस लगानी पड़ेगी, बट वो मैं बाद में लगा लूंगा जब ये ऑटोमेटिकली काम करने लग जाएगा। तो भी एक चेस्ट लगाने के बाद ना गाइस मेरे को यहाँ पर कुछ इस तरीके से हॉपर्स रखने हैं। मतलब इनका मेन काम ये होगा कि सामान चाहे किसी भी चेस्ट से आ जाए, वो जाना चाहिए सबसे अपनी आगे वाली चेस्ट में। तो अभी इसको मैं टेस्ट भी कर लूँगा एक बारी। तो ये देखो सारे होपर लगा दिए। अभी इसके अंदर मान लो मैं किसी भी होपर के अंदर यहाँ पर सामान डाल देता हूँ, बस इतना होना चाहिए कि ये मेरे को अपनी आगे वाली चेस्ट में ही सारा का सारा मिल जाए, तो अपना ये पूरा टेस्ट हो जाएगा। वैसे हाँ यार सीधी सी बात है, हमेशा ही वर्क करता है तो आज भी वर्क करेगा ही। तो चलो अभी सारा सामान यहाँ पर आ चुका है, जल्दी से इसे उठाकर मैं यहाँ पर रख लेता हूँ। अब इसके बाद मुझे गाइस क्या करना है, यहाँ पर फर्नेस लेने हैं। तो ये रहे वो फर्नेस। अभी इन फर्नेस को ना गाइस मुझे इसके ऊपर रख देना है, बट हाँ इसका फेस मैं इस तरफ कर देता हूँ ताकि मैं उधर जो भी इसके आगे काम है ना उस साइड पर कर पाऊँ। बट इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, इसका फेस चाहे जिधर मर्जी हो सकता है। बट हाँ एक चीज हमें याद रखनी है कि जो दूसरे वाले फर्नेस लगेंगे ना वो उसकी बैक साइड पे ही लगने हैं, क्योंकि जो इसके अंदर फ्यूल एंटर होगा ना, जैसे हमें कोल हम चाह रहे हैं कि कोल इसके अंदर ना ऑटोमेटिकली चले जाए, हमें यहाँ पर आकर ना ऐसे कोल लाकर डालना ना पड़े, तो उसके लिए हमें ना इसके पीछे भी फर्नेस लगाने पड़ेंगे। बट उससे पहले गाइस इसके ऊपर भी फर्नेस लगाता हूँ। अब यार देखो इसके ऊपर फर्नेस मैं इसलिए लगा रहा हूँ क्योंकि इधर जितना भी कॉबलस्टोन इकट्ठा हो रहा है ना वो सारा का सारा ताकि नीचे वाले फर्नेस में ऑटोमेटिकली आ जाए। तो यहाँ पर आकर मैं इधर इसे लगाना स्टार्ट कर देता हूँ। तो ये देखो इसका जो फेस है कुछ इस टाइप से रहेगा, तो जितना भी सामान है वो सारा का सारा ऑटोमेटिकली फर्नेस में जाएगा। तो इसे पूरा अच्छे से यहाँ पर लगा देते हैं, कोई भी इसमें मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। ओके तो ये भी लग गया, ये भी लग गया, ये भी लग गया। और अब देखो गाइस एक बार चेक कर लेते हैं इसके अंदर सामान जा रहा है या फिर नहीं जा रहा है, गलती से मैंने लगा दिया। तो ये देखो फर्नेस के अंदर फिलहाल ओके, तो ये तो खाली थी ना शायद, जब यहाँ की सारी की सारी भर जाएगी ना उसके बाद वहां पर सामान जाएगा। तो ये देखो यहाँ पर ये शायद से खाली होने लग गई है। तो यहाँ पर गाइस ये देखो जितने भी फर्नेस है उन सभी के अंदर यहाँ पर कॉबल स्टोन जाना ऑटोमेटिकली शुरू हो गया है। अब ये कन्वर्ट कैसे होगा वो भी अब काम करना है, तो उसके लिए हमें यहाँ पर कंट्रोल दबाकर इन वाले फर्नेस पर भी हमें हॉपर्स लगाने हैं कुछ इस टाइप से। तो अभी जल्दी जल्दी यहाँ पर मैं हॉपर्स एकदम बढ़िया तरीके से लगा देता हूँ। सारे के सारे हॉपर्स मेरे को यहाँ पर लगाने हैं, एक दो तीन, टोटल फिफ्टीन ही लगेंगे। तो चलो अभी फिलहाल ये काम भी मैंने कर दिया है। अब इसके बाद इन सभी हॉपर्स के ऊपर मेरे को यहाँ पर रखनी है माइन कार्ट। बट हाँ माइन कार्ट रखने से पहले हमें यहाँ पर ट्रैक भी तो बिछाना पड़ेगा। तो जितनी भी पावर रेल है और साथ में जो नॉर्मल वाली रेल है इसे मैं कलेक्ट कर लेता हूँ। बाकी अभी ना फिलहाल मेरे को थोड़े बहुत ना नॉर्मल स्टोन्स की जरूरत पड़ने वाली है, तो जो स्मूथ स्टोन है इसका मैं यूज़ कर लेता हूँ। तो यहाँ पर ना एक दो ब्लॉक मेरे को इस तरफ में पीछे करने हैं और सेम टू सेम ऐसे ही मेरे को उस साइड पर भी करना है। तो ये जो शवल है इसको मैं आगे कर लेता हूँ थोड़ा सा। ओके तो यहाँ पर भी जल्दी से जो ब्लॉक्स ऐसे हटाता हूँ, यहाँ पर इसको भी तोड़ो, इसको भी तोड़ो, ये हटा देता हूँ। तो जल्दी से यहाँ पर ये भी लगाता हूँ। तो गाइस यार देखो भी ना फिलहाल सबसे पहले कॉर्नर पे मुझे लगाना है पावर्ड रेल, उसके बाद लगाना है जो नॉर्मल रेल है इसे। अब उसके बाद ये जितने भी हॉपर्स हैं ना इन सभी के ऊपर यहाँ पर पावर्ड रेल लगने वाला है, क्योंकि इसके ऊपर ऑटोमेटिकली जो माइन कार्ट है ना चलती जाएगी, मतलब आएगी जाएगी ऐसे करेगी, ताकि इसके अंदर जितना भी फ्यूल है वो सारा का सारा फर्नेस में जाता रहे। तो यहाँ तक मुझे लगाना है इसके आगे ये, बाकी बीच में दोबारा से ये लगा देना है। अब एक सेकेंड यार, मैं नीचे, मेरे को मालूम था मैं गिरूंगा, बट कोई नहीं, अभी सीढ़ी बना लेते हैं ताकि मैं बार बार ऊपर नीचे ना करना पड़े, ठीक है। तो ओके गाइस सर अभी ना फिलहाल मैं भागकर अपने कासल में वापस आ गया था, क्योंकि कुछ कुछ काम का सामान है जो कि मैं पहले क्राफ्ट करना भूल गया था। जैसे कि मेरे को थोड़ी बहुत चेस्ट और चाहिए थी और थोड़ी बहुत लीवर की मेरे को और जरूरत थी। अभी फिलहाल इनको मैंने ले लिया है, तो मेरे को दोबारा जाने की शायद जरूरत ना पड़े। तो सबसे पहले ना गाइस मुझे यहाँ पर क्या करना है, इधर एक डिग करता हूँ गड्ढा और यहाँ पर एक लीवर लगा देता हूँ और इसको स्टार्ट कर देता हूँ। अब इसके पीछे यहाँ पर मैं एक ब्लॉक लगा देता हूँ और इसके ऊपर ना गाइस अब मेरे को रखनी है ये वाली जो माइन कार्ट विद हॉपर है इसको, बट अभी नहीं, पहले उधर का भी काम जैसे मैंने उस साइड पर करा ना सेम टू सेम वही चीज मेरे को इधर करनी है। तो यहाँ पर जैसे उधर लीवर लगाया था इधर भी लीवर लगा के इसे स्टार्ट। बाकी नहीं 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 लीवर इधर नहीं लगेगा, लीवर इधर लगेगा, ये वाला बेकार है क्योंकि ये चीज़ तो इधर है ना, ठीक है। अभी यहाँ पर एक मैं ऊपर ब्लॉक लगाता हूँ। अब जो है गाइस अपना काम हो गया है, बट यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होगे अभी ना इधर करंट आ चुका है, बीच में गैप है, और ये जो बीच वाला ट्रैक है ना यहाँ पर बिल्कुल भी करंट नहीं है। करंट से मेरा मतलब कि पावर नहीं है, देखो इस जैसे रेड हो रखी है ना, ये भी ऑफ हो रखी है। तो ये है अपना सेंटर, तो यहाँ पर सेंटर में मैं ऐसे ब्लॉक लगाता हूँ, एक मिनट रुको, एक सेकंड, ये सेंटर है ना, ठीक है, एक दो और ये तीन, ठीक है। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल इस वाले ब्लॉक के पीछे भी मेरे को यहाँ पर एक लीवर लगाना है, उसको यहाँ पर स्टार्ट कर देना है। तो ये देखो ये जो बीच वाली लेना है इसके अंदर भी करंट आ चुका है। अब मेरे को क्या करना है, यहाँ पर रखनी है माइन कार्ड, और जैसे ही मैं यहाँ पर इसे धक्का दूंगा, माइन कार्ड विद हॉपर है, ये चीज याद रखना, तो यहाँ पर ये अपना काम करना शुरू हो जाएगी। और इसको मैंने किस लिए रखा है वो भी मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो देखो गाइस इसके अंदर ना मैं अपना कोल डालने वाला हूँ। ये जितना भी कोल मैंने यहाँ पर रखा हुआ है ना वो सारा का सारा मैं इसके अंदर डालूंगा, और ये क्या करेगी, ये सारा कोल ले जाकर डाल देगी। इसको तोड़ूंगा ना तो आपको समझ आएगा शायद से। तो ओके, तो हाँ ये रास्ता मेरे को बना लेना चाहिए था पहले ही। तो जैसे ही यहाँ पर ये क्या करेगी ना, ये पूरे में घूम घूम के जितने भी फर्नेस है ना उन सभी के अंदर कोल डालेगी। तो जैसे देखो अभी ना फिलहाल ये सारे के सारे खाली पड़े हैं, क्योंकि यार एक सेकंड इधर वाले भरे होंगे, रुक जाओ स्टार्टिंग से दिखाता हूँ। तो हाँ इधर वाले देखो गाइस सारे के सारे भरे हुए हैं, बट इनके अंदर कोल नहीं है। तो मैं आकर एक एक के अंदर तो डालूंगा नहीं, उसमें मेरा बहुत टाइम वेस्ट होगा। तो इसीलिए गाइस अभी मैं क्या करूंगा, सबसे पहले ना मेरे को यहाँ पर से स्टॉप करना है कहीं पर भी, और एक बारी ना इसके ऊपर मेरे को यहाँ पर चेस्ट लगानी पड़ेगी पहले, ठीक है। तो यहाँ पर मैं चेस्ट लगा देता हूँ, और ये लो भाई बारिश भी ना कसम से हो जा रही है, रुकने का नाम ही नहीं ले रही है। तो चलो यहाँ पर चेस्ट रख दी। अब सेम टू सेम इसी तरीके से मेरे को दूसरी साइड भी चेस्ट रखनी है। बाकी यार एक मिनट पहले खाना खा लूँ, पेट भर लूँ। अभी ना गाइस जल्दी से ये वाली जो चेस्ट है इसको भी मैं इस साइड पर रख देता हूँ। अब इन दोनों चेस्ट के अंदर ना गाइस मेरे को एकदम भर के कोल डाल देना है। तो इसके अंदर काफी सारा कोल मैंने रखा हुआ था, तो जल्दी से यहाँ पर इसे मैं बाहर निकाल लेता हूँ। वैसे बहुत ज्यादा ही निकल गया है, मतलब कि इतने पास अपनी जगह ही नहीं है इतनी ज्यादा। तो ओके अभी फिलहाल इसके अंदर यहाँ पर मैंने कोल डाल दिया, थोड़ा सा और निकालते हैं और सारा भरते हैं। तो ओके गाइस यार जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो अभी ना फिलहाल काफी सारा कोल मैंने इधर कलेक्ट कर लिया, और भाई ये आज मेरे से ना एकदम पूरी तरह पिट के जाएगा। एक और खाई इधर तेरी ऐसे किधर से निकल यहाँ से। ओके तो इसको मैंने मार दिया और जितना भी कोल था सारा उधर मैंने डाल दिया, और इस वाली चेस्ट के अंदर भी डाल देते हैं। और ये देखो इसका जितना भी चेस्ट मतलब कि कोल है ना वो सारा का सारा इस माइन कार्ट विद हॉपर के अंदर जा रहा है। तो अब बस मुझे क्या करना है, जैसे ये देखो जैसे ही मैं इसको यहाँ पर स्टार्ट करूंगा ये अपना काम करना शुरू कर देगी। और ये देखो लाइन से जितने भी फर्नेस है ना वो जलना स्टार्ट हो गए हैं। और अब इसके अंदर से जितना भी स्टोन है वो सारा मतलब कि जो कोल है वो सारा का सारा इसको स्टोन में कन्वर्ट करेगा, और जितना भी स्टोन कन्वर्ट होगा वो सारा का सारा इस चेस्ट के अंदर आना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये देखो ये शायद मैंने पहले ड्रॉप करा था, अब ऐसे ही ये अपना काम करते रहेगा। तो ओके गाइस यार जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो इस टाइम ना ये जितने भी फर्नेस है ना काफी ज्यादा बढ़िया लग रहे हैं, बट हाँ ये जो पीछे वाले फर्नेस है ना ये नहीं जल रहे। अब ऐसा नहीं है कि इनके अंदर कोल नहीं आया, सीन ये है कि इनके अंदर ना गाइस अभी कॉबल स्टोन नहीं है। तो ये देखो इस वाले के अंदर वैसे भी नहीं आएगा, तो इसके अंदर ना भी गाइस कॉबल स्टोन है नहीं है, सारे खाली पड़े हैं। तो एक सेकंड ये फेंस कहाँ से आ गया इसके अंदर? ओके ये शायद गलती से आ गया होगा। तो हाँ गाइस अभी ना मुझे ये सेटअप करना है अपना जो मतलब पूरा का पूरा फार्म है ना इसको मैं स्टार्ट कर देता हूँ, ताकि जितना भी एरिया है सब में कोल आना स्टार्ट हो जाए, मतलब कोल नहीं कॉबल स्टोन। तो अभी जल्दी से यहाँ पर मैंने इसे स्टार्ट करा, करंट पूरा जाएगा ऊपर। और ये देखे ना गाइस अभी यहाँ पर टीएनटी ड्रॉप होना स्टार्ट होंगे। भाई ये सच्ची में एकदम अल्टीमेट चीज है। यह है नीचे ये बजा पटाखा, सारा का सारा यहाँ पर मतलब जो कॉबल स्टोन है वो नीचे गिरेगा और अपनी चेस्ट जो है भरने लग जाएगी। तो गाइस यार देखो भी ना फिलहाल बस मेरे को एक चीज का ध्यान रखना है, ये जो अपनी चेस्ट है ना इसके अंदर मेरे को टाइम टू टाइम कोल लाकर डालते रहना है ताकि जो अपनी माइन कार्ट है ना ये इसको कलेक्ट करके फर्नेस में डालती रहे। बाकी ये कैसी बारिश हो रही है भाई, एक सेकंड, उधर की तरफ में तो बारिश नहीं हो रही बट इधर बारिश हो रही। अबे भाई क्या हो गया, एक सेकंड। तो चलो अभी फिलहाल इसको मैंने मार दिया। अभी जल्दी से ना गाइस अपने कासल में चलते हैं और देखते हैं कि आखिरकार अपने को कितना स्टोन मिलने वाला है थोड़ी देर में। वैसे भी प्रॉपरली तो काम नहीं कर रहा है, थोड़ा बहुत स्टोन मिल चुका है और अभी जब सारी चेस्ट भर जाएगी ना तो बहुत ज्यादा मिलेगा। तो गाइस यार देखो बिना फिलहाल सबसे पहले ना जल्दी से चलकर मैं सो जाता हूं और नेक्स्ट डे उठ के ना सबसे पहले फेंस ले जाकर अपने जितने भी फार्म है ना उन सभी को मैं चारों तरफ से कवर कर दूंगा, क्योंकि इन क्रीपर का कुछ भरोसा नहीं है, कभी भी अंदर जाकर गलती से मैं वहां पर हुआ तो ये ब्लास्ट हो जाएंगे और सारा का सारा काम जो है अपना खराब हो जाएगा। तो अभी जल्दी से यहाँ पर मैं एक सेकंड रुक जाऊं, पहले देख लूं मैंने फेंस रखे कहाँ पर। ओके तो यहाँ पर एक फेंस पड़ा हुआ है बट मेरे को भी काफी सारे फेंस चाहिए। कोई नहीं, पहले सो जाता हूँ। जो अपनी बाहर चेस्ट रखी है ना उसके अंदर ढेर सारे फेंस पड़े हुए हैं। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल यहाँ पर मैं सोकर उठ चुका हूँ, एकदम बढ़िया सी नींद मार ली है। जल्दी से हम लोग यहाँ से बाहर निकलते हैं और निकल यहाँ से भाई, मेरे से तेज निशान है क्या तेरा? तो एक को मैंने मार दिया, बाकी दो भाई ये बेचारा अंदर ही आ रहा था तभी मैं बजा दी। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल यहाँ पर मैं भागता भागता अपने कासल से बाहर आ चुका हूँ। इनमें से किसी एक चेस्ट में मैंने फेंस तो रखे थे बट मेरे को याद नहीं आ रहा। ओके तो अभी फिलहाल 15 फेंस तो मेरे को यहाँ पर मिल गए हैं। ओके ये नो, ओके ठीक है ठीक है ठीक है। अब ओके तो चलो यहाँ पर फिलहाल काफी सारे फेंस मेरे को मिल गए, मुझे मालूम था यहाँ पर मैंने रखे थे। अभी जल्दी से गाइस यार हम लोग चलते हैं उस एरिया को ना पूरा का पूरा चारों तरफ से कवर कर देते हैं अच्छे से। मैं एक के ऊपर एक फेंस लगाने वाला हूँ ताकि मैं भी साइड से ना घुस पाऊँ, क्योंकि मेरी आदत है जल्दबाजी के चक्कर में ना साइड से घुसता हूँ तोड़कर, और उससे सीन ये होता है बाद में क्रीपर आकर उसका सत्यानाश कर देते हैं। तो चलो यार कोई नहीं, अभी फिलहाल जल्दी से ना यहाँ पर ये जो बाउंड्री है इसे मैं बना लेता हूँ ताकि यार कोई भी अंदर ना आ पाए। तो फटाफट से ना गाइस इसे कवर करना पड़ेगा। और मैं सोच रहा हूँ कि गाइस ना अपने पूरे के पूरे कासल में ना टॉर्च लगा दूँ ताकि ऐसा सीन ना हो कि मेरे कासल के अंदर ये जो मतलब मॉब्स स्पॉन हो रहे हैं ना गाइस ये बहुत ज़्यादा हो गया, पहले कम होते थे अभी, लेकिन यार इनकी क्वांटिटी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। तो ओके गाइस यार जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो अभी ना फिलहाल इस जगह को मैंने एकदम चारों तरफ से कवर तो कर दिया है, बाकी यहाँ पर ऊपर का एरिया थोड़ा सा रह गया था, इसको भी कवर करते हैं और अभी फटाफट से इसको यहाँ पर अटैच कर देते हैं। तो चलो गाइस यार फाइनली इसको मैंने एकदम चारों तरफ से कवर कर दिया है। अभी ना एक बारी बस मेरे को अंदर जाना पड़ेगा और मैं जंप मार के तो नहीं जा पाऊंगा, मुझे तोड़ के ही जाना पड़ेगा क्योंकि गाइस अभी ना अंदर टॉर्च भी लगानी है। वैसे मेरे पास एक गेट भी था ना, शायद से वो गेट मैंने पीछे ही फेंक दिया। चलो कोई नहीं, अभी से यहाँ से बंद करते हैं और जितना भी एरिया गाइस यहाँ पर टॉर्च लगा देते हैं फटाफट से। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल यहाँ पर पूरे के पूरे एरिया में मैंने टॉर्च भी लगा दिया ताकि अंदर ही ये जो मॉब्स है वो स्पॉन ना हो जाए। तो चलो गाइस यार आज की इस वाली वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी हो तो फटाफट से इस वीडियो को जाकर लाइक कर देना। इस वीडियो पर मैं एम करता हूं चार लाख पचास हजार लाइक के लिए, तो फटाफट से जाओ जल्दी से लाइक का बटन दबा के गोल कंप्लीट कर दो। और हाँ कमेंट में मुझे आइडिया जरूर देना कि मुझे नेक्स्ट वीडियो में क्या करना चाहिए, अपने कासल की वॉल्स कंप्लीट करनी चाहिए या फिर कुछ नया बनाना चाहिए या फिर एडवेंचर पर जाना चाहिए, कमेंट में जाकर जरूर बताना। और हाँ चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो और मेरे से बात करने के लिए आप लोग मेरा Discord सर्वर भी ज्वाइन कर सकते हो। इंस्टाग्राम एंड Discord दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो आज की इस वाली वीडियो में इतने, मिलते हैं अगली वीडियो में। Good bye.